रिसेंटली सारे मुस्लिम वर्ल्ड में एक इशू को लेकर लोग बहुत गुस्सा हो गए। इशू यहाँ पर यह है कि एक इजरायली जर्नलिस्ट चुपचाप mecca में चला गया। mecca आपको पता होगा Saudi Arabia की होली सिटी है। Saudi Arabia की दो होली सिटीज है, mecca और मदीना। मदीना में नॉन मुस्लिम्स जा सकते हैं, मगर mecca में नॉन मुस्लिम्स की एंट्री बिल्कुल रिस्ट्रिक्टेड है। तो ये इजरायली जर्नलिस्ट mecca में चला गया, ऑब्वियसली करप्शन करके गया होगा। कुछ मुस्लिम्स ने इसकी हेल्प भी करी थी यहाँ पर जाने के लिए, और इसने यहाँ पर जाकर बहुत सारी फोटोज वीडियोस खींची और इंटरनेट पर अपलोड कर दी। जब लोगों ने देखा कि ये तो इजरायली है, ज्यूइश है और ये mecca में चला गया, अचानक से पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में अप्रोर मच गया। और अभी Saudi Arabia में चल रही है इन्वेस्टिगेशन के किन लोगों ने एक non muslim को mecca में एंट्री दिलवा दी। Saudi Arabia कोशिश कर रही है कि जो लोग भी यहाँ पर रिलेटेड थे, जिन लोगों ने भी पैसे लिए हैं, इनको दंडित किया जाए ताकि एक एग्जाम्पल सेट हो और इन द फ्यूचर कोई भी non muslim इस होली सिटी में एंटर ना कर पाए।